गाइस ये है हमारा laptop का हार्ड डिस्क और पीसी का या फिर जो computer का हार्ड डिस्क को आप अगर देखोगे तो इससे साइज में थोड़ा सा बड़ा होता है, बट उसका जो मैकेनिज्म है, उसका जो प्रॉपर्टी है वो बिल्कुल सेम होता है इसी हार्ड डिस्क से। और आज के इस video में हम बात करेंगे कि क्या हम ये जो हार्ड डिस्क है इसको रिपेयर कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हमारा हार्ड डिस्क के अंदर में इंपॉर्टेंट डेटा जो है रह जाता है और उसके बाद में एक्सीडेंटली हमारा जो हार्ड डिस्क है वो ख़राब हो जाता है, या फिर और भी बहुत सारे वजहें हैं जिनकी वजह से हमारा जो हार्ड डिस्क है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है। तो क्या हम ये जो हार्ड डिस्क है इसको रिपेयर करके उसके अंदर का जो डेटा है उसको निकाल सकते हैं? अगर हम निकाल सकते हैं तो क्या-क्या स्टेप को फॉलो करके हम जो ये जो हार्ड डिस्क है इसको रिपेयर कर सकते हैं, और अगर हम इसके अंदर का जो डेटा है उसको निकाल नहीं सकते हैं तो क्यों नहीं निकाल सकते, क्यों नहीं रिपेयर कर सकते, सारी चीज़ों के बारे में मैं आज आज आपको जो है प्रैक्टिकल तरीके से दिखाऊंगा इस हार्ड डिस्क को रिपेयर करके और इसके सारे पार्ट्स के बारे में जानकारी आपको दूंगा। तो आप अगर इंटरेस्टेड हो तो मेक श्योर इस video को एंड तक देखते रहना, और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe करके ही जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग video को। गाइस ये वाला जो हार्ड डिस्क का ग्रीन कलर का यूनिट आप देख रहे हो, ये पावर सप्लाई यूनिट होता है और यहाँ पे इस वाले सेक्शन से ही होके हमारे हार्ड डिस्क के अंदर में जो पावर सप्लाई है वो जाता है। तो कई बार ये जो पावर सप्लाई यूनिट है ये भी ख़राब हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर में क्या-क्या पार्ट्स होते हैं और इसे हम कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ इसके अंदर में भी बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं और इसके अंदर में भी आपको एक इनबिल्ट प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि हार्ड डिस्क का टोटल सिस्टम को मैनेज करता है। और यहाँ पे बहुत सारे सर्किट, आईसी वगैरह सब कुछ यहाँ पे हैं। और यहाँ पे हार्ड डिस्क का इस वाले सेक्शन से इस वाला जो पावर सप्लाई यूनिट है ये कनेक्ट होता है। तो इसमें भी कई बार मॉइस्चर की वजह से जो है प्रॉब्लम क्रिएट करने लग जाता है। तो ये जो पावर सप्लाई यूनिट है ये अगर ख़राब होता है या फिर इसके अंदर में कोई भी कंपोनेंट ख़राब होता है तो हम उसे ईजिली रिपेयर कर सकते हैं। अगर हम आइडेंटिफाई कर पाएँ तो ये जो हार्ड डिस्क है यहाँ पे ये जो ये जो पावर सप्लाई यूनिट है ये रिपेयरेबल है। बाकी बात उठता है बाकी का जो सेक्शन है हार्ड डिस्क का उसके बारे में, ये वाला जो सेक्शन है इसके बारे में। तो यहाँ पे इसके पीछे के साइड में आपको एक डीसी ब्रूसलेस मोटर देखने को मिल जाएगा। ये वाला जो पार्ट है ना, ये है डीसी ब्रूसलेस मोटर का पार्ट और ये एक मोटर ही है जो कि हार्ड डिस्क के अंदर का जो प्लेट होता है उसको घुमाता है और हमारा जो हार्ड डिस्क है वो चलता है। इसको अगर हम खोलें तो यहाँ पे आप देखो ये जो है इतना ईजिली नहीं खुलता है। हालांकि मैंने इसको जो है एक बार खोला था इसलिए इतना ईजिली ये जो हार्ड डिस्क है ये खुल गया। बाकी आप अगर पहली बार इसको खोलोगे तो काफ़ी मशक्क़त आपको करना पड़ेगा। बाकी इसको अगर पहली बार आप खोलोगे तो यहाँ पे इस जगह पे आपको बहुत ही ज़्यादा तगड़ा ग्लू के साथ में इसको पैक किया जाता है। अगर हम बात करें इसका जो मेन सेक्शन है उसके बारे में, तो मेन सेक्शन है इसका प्लेट, और यहाँ पे प्लेट के साथ में इसको जो हार्ड डिस्क है उसके अंदर में जो मेमोरी है वो रीड राइट करने के लिए यहाँ पे एक नीडल जो है दिया गया है। ये वाला जो प्लेट है ये घूमता है ब्रूसलेस मोटर के साथ में और कुछ इस तरीके से हमारा हार्ड जो हार्ड डिस्क है वो घूमता है और चलता है। ये वाला जो सेक्शन है इसे हम नीडल बोलते हैं और ये जो नीडल है इसकी मदद से हमारे हार्ड डिस्क के अंदर में जो डेटा है वो रीड या राइट होता है कुछ इस तरीके से।
और इस तरीके से ये जो है इसके अंदर में चलता रहता है, ठीक है। बाकी अगर हम इसके जो अदर सेक्शन है उसके बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे बहुत सारे और भी सेक्शन है जो कि हार्ड डिस्क के अंदर में इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ये वाला एक सर्किट वाला सेक्शन है और इसके अंदर से जो डेटा है वो जाता है और यहाँ पे एक फ्लेक्स केबल के साथ में नीडल के साथ में ये जो है कनेक्ट होता है। तो चलते चलते ये जो फ्लेक्स केबल है या फिर एक्सीडेंटली ये जो फ्लेक्स केबल है ये टूट जाता है, ये टूट भी सकता है, ठीक है। बाकी अगर हम ये जो प्लेट है इसको हम खोलें तो मैं आपको कुछ चीज़ें और भी दिखाऊंगा। तो ये जो प्लेट है ना, ये एल्यूमिनियम का या फिर ऐसे कुछ मेटल का ये जो प्लेट है ये बना होता है और ये मैग्नेटिक के साथ में यहाँ पे चिपका हुआ रहता है। जो डीसी ब्रशलेस मोटर है उसके साथ में ये जो प्लेट है ये मैग्नेटिकली यहाँ पे चिपका हुआ रहता है। तो यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम ये कर रहा है खोलने के लिए। बाकी मैं डेफिनेटली आपको खोल के दिखाता हूँ कि ये जो एल्यूमिनियम प्लेट है ये कैसा दिखता है। और यहाँ पे आप देखोगे मैं किस तरीके से खोल रहा हूँ। और ये जो प्लेट है इसके अंदर में आपका पूरा जो डेटा है ना वो यहाँ पे रहता है। अगर आपका जो हार्ड डिस्क है वो 500 जीबी है या फिर 500 जीबी से नीचे का है तो आपको एक प्लेट देखने को मिल जाएगा। अगर आपका जो हार्ड डिस्क है वो 500 जीबी से ज़्यादा का हार्ड डिस्क है तो आपके हार्ड डिस्क के अंदर में दो या फिर चार प्लेट आपको देखने को मिल जाएंगे कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे इस प्लेट के अंदर में आपका जो सारा का सारा जो डेटा है ना वो इसके अंदर में रहता है। तो यही है हार्ड डिस्क का मेन यूनिट। और यहाँ पे आप देखो ये जो है एक लेंस होता है जिसके मदद से लेज़र टाइप से यहाँ पे इसके अंदर में जो डेटा है वो रीड रीड या फिर राइट जो है किया जाता है। और ये जो है बिल्कुल मैग्नेटिक है, यहाँ पे कोई भी ग्लू से ये नहीं चिपक रहा है, ये पूरा मैग्नेट ही है। और हार्ड डिस्क के अंदर में जितना वाला सारा पार्ट्स है ना सब कुछ मैग्नेट की वजह से ही चलता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे एक लेज़र है और लेज़र की मदद से जो हार्ड डिस्क में डेटा है वो रीड राइट यहाँ पे इस नीडल के द्वारा होता है। तो गाइस अभी तक आपने देखा कि ये जो हार्ड डिस्क है ये किस तरीके से काम करता है और इसके अंदर का जो मैकेनिज्म है वो किस तरीके से वर्क करते हैं। अभी मैं थोड़ा सा बेटरली आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये जो हार्ड डिस्क है इसको कैसे रिपेयर कर सकते हो और कौन कौन से केस में आप इसे रिपेयर कर सकते हो। तो कई बार क्या होता है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम केस में मैं आपको बोल रहा हूँ, ये जो सर्किट वाला सेक्शन आप देख रहे हो ना, ये सर्किट वाला सेक्शन जो है मैक्सिमम टाइम जो है ख़राब हो जाता है और इसे आप जो है रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। ये जो ग्रीन कलर वाला सर्किट पोजिशन आप देख रहे हो इसमें कोई भी खराबी आता है तो आप इसे डेफिनेटली रिपेयर कर सकते हो। और ये वाला पार्ट जो है ऑफिशियली तो नहीं मिलता है, बट ऑन ऑफिशियली आप अगर मार्केट में ढूंढने जाओ तो ऐसा वाला जो सर्किट वाला पार्ट है ना, ये सर्किट वाला पार्ट आपको ईजिली देखने को मिल जाएगा। तो आप उसे चेंज करके आप ये जो हार्ड डिस्क है इसको बिल्कुल वर्किंग पोजीशन में ला सकते हो। बट यहाँ पे इस वाले सेक्शन के अंदर में अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाता है तो तब आप क्या करोगे, ठीक है। ये वाला जो मेन जो सेक्शन होता है जहाँ पे सीडी प्लेट वाला लेजर Technology से जहाँ पे ये जो हार्ड डिस्क है इसको रीड राइट किया जाता है, इसका जो मेन यूनिट है उसमें अगर खराबी आ जाता है तो उसको रिपेयर करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि अगर आप इसे रिपेयर करने चाहोगे तो भी आप इसे नहीं कर पाओगे। क्यों? यहाँ पे ये जो हार्ड डिस्क है और इसके अंदर वाला जो सेक्शन होता है उसको वैक्यूम प्रेशर से सील किया होता है ताकि इसके अंदर में कोई भी डस्ट पार्टिकल ना जाए, कोई भी मॉइस्चर ना जाए, कुछ भी आप ना जाए। और आप नॉर्मली आप अगर इसे खोल देते हो ना तो उसके बाद में आपका जो हार्ड डिस्क है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। आप अगर एक वर्किंग वाला बिल्कुल सही है एक हार्ड डिस्क मान लो आप बिल्कुल सही है और उस हार्ड डिस्क को आप सिर्फ और सिर्फ खोल दो और लगा दो, आपका जो हार्ड डिस्क है वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अंदर में कोई भी छोटा से छोटा माइक्रो से माइक्रो डस्ट पार्टिकल भी अगर इसके अंदर में चला गया ना तो ये जो हार्ड डिस्क है ये काम नहीं करेगा। तो इसीलिए आपका, आप अगर इसके अंदर का कोई भी पार्ट्स को रिपेयर करना चाहो तो आपको ज़रूरत पड़ेगा एक वैक्यूम प्रेशर लैब के, लैब की। और आप सिर्फ और सिर्फ हार्ड डिस्क रिपेयर करने के लिए आप अगर एक वैक्यूम प्रेशर लैब को रेडी कर सकती हो तो डेफिनेटली आप इस हार्ड डिस्क को जो है रिपेयर कर सकते हो, इसके अंदर का जो पार्ट्स है उसको रिपेयर कर सकते हो। बाकी आपके पास में अगर वैक्यूम प्रेशर लैब नहीं है तो डेफिनेटली आप इस हार्ड डिस्क को जो है रिपेयर नहीं कर सकते हो। तो गाइस ये थे कुछ रीजन जिसके बाद में आप इस हार्ड डिस्क को रिपेयर कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो। तो उम्मीद है आपको ये जो video है ये पसंद आया होगा, कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो video पसंद है तो प्लीज़ video को Like कर देना और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को Subscribe कर देना। मिलते हैं अगले वाले video में, आज के लिए बस इतना ही guys, thanks for watching, thank you.